दोस्तो गूगल कीप से आप दिन के 2-3 घंटा कैसे बचा सकते हैं यह देखते हैं यह प्रोडक्टिविटी एप है इससे आपका टाइम बचेगा आपके स्किल्स जिसमें आदा से 2 घंटा वेस्ट होता था आपके जो टाइम बैस्ट होता था वो बचेगा अप सिंगल प्रोफाल पे मतलब note के जैसे इस्तमाल करते है नोट का, नॉर्मल नोट का वैसे ही Google Keep का इस्तमाल करके आप अपने day to day life की routine वाले life की जो text messages है, जो text video है या photo है वो save करके उसको automatically या format send कैसे कर सकते हो यह देखते हैं अगर यह channel में नए हो तो channel subscribe करो like करो, share करो अपने दोस्तों के साथ उसके लिए आपको gmail account की जरूरत है, आपको क्या करना है Google Chrome पे जाके Google Keep सर्च करना है यह Google Keep मैंने सर्च किया, सर्च करने के बाद आपको google keep keep.google.com उपन हो जाएगा तो आपको यह normal याभी यह मेरा ready है तो यह ऐसे दिख रहा है लेकिन आपके पास अगर नया है आपका नया है, तो यह blank दिखेगा left side में आपको note, reminder, edit, labor, archive, bean यह option दिखाई देंगे और right side में उपर यहाँ पे कुछ text है, यह क्या है मैं पहले settings में बताता हूँ कैसे working होते हैं, क्या होते हैं आपको क्या करना है यहाँ पे जाके पहले देखो, यह तो google के options है कौन से कौन से options है, account है, google है google drive है, doc है, sheets है यह जो normal google के applications है वो यहाँ पे सब show हो रहे setting एक option है, setting आप open करोगे तो यहाँ पे normally add new items to the bottom यह पहले change करके ले लो, यह बता दो कैसे priority पे पहले यह करना है display rich link review select करना है enable dark theme नहीं चाहिए, तो नहीं कर सकते dark theme मतलब एक black and white team है black theme है white team है, तो हम लोग white team ही रखेंगे reminder default आपको जो reminder आप set करोगे उसके timing कौन से बच चाहिए आपको morning, मुझे सभी reminders 8 बजे चाहिए, तो मैं 8 बजे करता हूँ एक बजे करता हूँ, और 6 बजे करता हूँ यह normally business के लिए reminders है यहाँ पर मैंने timing अपने हिससाब से, अपने working style से आप इविनिंग पर काम करते हूँ, नाइट पर काम करते हूँ अपने हिससाब से आप timing change कर सकते हूँ यह तो चीज पहली होगी दूसरी चीज है आप देखोगे, तो यहाँ पर send feedback है application download और keyboard shortcut है तो application download कभी करोगे तो यह directly आपको Google Play Store पे लेके जाएगा और अपने mobile से आपको download करना है या अपने PC के लिए भी आप download कर सकते हो Chrome extension available है यह देखो, Android devices, iPhone, Chrome extension अभी फिलाल तो मुझे Chrome extension की जरूरत नहीं है तो मैं यह नहीं करूंगा दूसरा option से list view यहाँ पर एक single view है और एक list view है यह आप अपने हिसाब से change कर सकते हो अब यह working कैसे होता है मैं one by one check करता हूँ यहाँ पर देखो एक normal note है जो normal note की तरह ही available है लेकिन इसमें कुछ advanced feature है वो क्या है मैं बताता हूँ यहाँ पर आपको जो चाहिए वो लिख सकते हो for example facebook ad ad मैंने लिखी facebook ad लिखी advertising इसके बारे मैं note लिख लगा हूँ note मेरे इस सबसे मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर data manage admin data manage call client यह एक example के लिख रहा हूँ कि मुझे क्या के करना है यह तो मैंने लिख लिया कि मुझे client को call करना है data manage करना है broadcast list बनानी है broadcast list बनानी है तो यह मैंने मेरे list वर्ग्राउंड की लिख दी इसके बाद मुझे reminder करना है कि मुझे काम कब चाहिए तो मैं reminder पर जाता हूँ यहाँ पर कौन सा date चाहिए last, later, today, tomorrow, next week select date, select place अब यह select place जो options है न यह इंडिया में launch नहीं हुआ है US में launch हुआ है यह option क्या है मैं बता दो पहले आपको select करना है कि मुझे यह कल reminder करनी है तो कल कितने बज़े reminder करनी है आट बज़े reminder करनी में reminder में डाल दिया second option है यह देखो save हो गया select place है अब यह मुझे location डाल नहीं है तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर location डाल के लगी mistake salesman save होगी यह एक advance feature है जब ही मेरे mobile पे गूगल कीट का app open है मतलब downloaded है तो मैं अगर इस location से जाता हूँ चला जाता हूँ तो यह location पे मेरा mobile vibrate होगा यह US में activate हो चुके इंड़े में नहीं हो गया तो इंड़े में होगा मतलब मानलो आपको कुछ चीज लेनी है बाजार से समान लेना है और wife ने कहा कि आपको दादर से आते हुआ है कुछ चीज़े purchase करनी है और दादर का location आपने mention किया मुंबई में place है दादर का location आपने mention किया और आपको क्या लाना है सबजी लाने है तो दादर स्टेशन पर आप जब उतर होगे तो आपका mobile वाइबरेट होगा यह US में activate हो चुका है location की सबसे इंड़े में नहीं हो रहा है यह शायद सी यह साल में activate हो जाएगा तो यह चीज़ है पहली सेकेंड है collaborator का option यह है कि मानलो मेरी यह list है मेरी working list है मुझे किसी के साथ शेयर करने तो मुझे सिर्फ यहाँ पर उसका email ID डालना है यह मैंने email ID डाल दिया तो उसको email पर चला गया यह option है जितने भी लोगों के से आपको collaborate करना है वो कर सकता हूँ यह है चेंज करना है तो मैं चेंज कलर कर रहा हूँ इसका यह लोग अतला मतलब आपको specifically identify करना है कौन से वरक आपके business के कौन से वरक आपके Facebook के कौन से वरक LinkedIn के यह आपको specifically mention करने तो label change में color कर सकते हो इसके बाद add image करनी है यह बहुत interesting यह है subject आप देख लो add image करना है मैं क्या करता हूँ desktop से भी कोई भी image फिलालतों के लिए open करता हूँ यहां से मैं कोई भी image जिसमें text available है वो image यहां से मैं pick करता हूँ मैं एक बार search करने दू मुझे कौन से image में text available है इसमें तो कोई भी text वाला नहीं है एक text वाला image दिखता हूँ यह एक image है मेरी client की यह मैंने select की lose weight now ask me how उनका herbal like product है तो यह image मैंने click की अब यह मैंने save किया यह रेको यहां पर image के साथ यह data save हो गया अभी मुझे share करना है तो यहां से मैं directly share कर सकता हूँ यहां पर delete note कर सकता हूँ add label कर सकता हूँ add label क्या है मैं बताता हूँ add drawing कर सकता हूँ add drawing मतलब आप paint से कुछ भी कर सकता हूँ यहां पर normally यहां पर मैं मंदर लिक रहा हूँ मेरा नाम मुझे जो चाहिए signature करना है तो मुझे जो चाहिए मैंने लिख दिया यहां पर save किया store हो गया तो signature के साथ यह यहां पर save हो गया यह जो last more का option है उसमें और एक है देखो make a copy मैं duplicate भी बना सकता हूँ जितने चाहिए उतने duplicate बना सकता हूँ कैसे working होते हैं कैसे बें में बता थे बहुत interesting है short tick box अपको tick box ही है तो मैं Tick box click करता हूँ यहां पर देखो tick box है मुझे जैसे जैसे complete करना है वैसे वैसे यहां पर मैं Click करके Emaculture, Corinth apples एक नीचे complete में जा रहा है यहां पर tick करनह के को बाध तो यह एक option है है सब्सक्राइब करने कि आपको डेटा कॉपी करना है तो क्या करना पड़ता है अपको पिच्छर लेनी पड़ती है और उसमें सब्सक्राइब टाइप करना पड़ती है लेकिन गूगल के आप्षिन से वो आपको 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 मैं कुन सा ले लूँ हाँ यह लेता हूँ उनका ही तो यह मैंने ओपन किया यहाँ पर फोटो नीचे एक ऑप्शन है मोर का ग्राइब इमेज टेक्स मैंने इमेज ग्राइब किया है इमेज टेस्ट ग्राइब होगी अभी हुई है के देखते यह देखो यह है यह इतना आसान है आपको किसी भी टेस्ट आने आपको किसी भी टेक्स का मतलब किसी भी पीचर का टेक्स अगर कॉपी करने तो इससे कर सकते हो इसमें कॉपी तो गूगल डॉक्स ऑप्शन है मतलब गूगल के क्लाउड पर आप सेव कर सकते हो तो गूगल कीप में भी स नहीं करूंगा, अभी मैं आपको magical thing बता दाओ, कैसे आपका time manage हो सकता है यह मैंने note पे जो option था note पे labels का तो labels के option पे देखो, मैंने इतने साथ labels बना के रखे या पर edit label पे जाके इतने labels आप add कर सकता हूँ, तो मैंने इतने labels add करके लेके, मैं example के लिए बताता हूँ Google Keep Detail तो यह मैंने यहाँ पे एक label बना दिया नया वाला अभी वो कहा गया देखते है चलो यह Google Keep Detail का label बन गया अभी यह label बनाना क्यों ज़रूरी है यह मैं बता दो, पहले देखो मैंने कौन सा label बना है, 7X क्रोट का अभी business के लिए जितने भी मुझे articles की ज़रूरत है तो यहाँ पे मैं बनाता हूँ और share करता हूँ यह देखो business के लिए एक advertiser run हो रही है struggling for qualified leads for your business यह add run हो रही है तो मैंने मैं data save किये यहाँ पे मुझे shift share करना है तो यहाँ से मैं directly share कर सकता हूँ अगर आप यह mobile से share करना चाहते है तो mobile पे whatsapp से भी sharing allowed है सिफ जो web interference से वहाँ से whatsapp पे share नहीं कर सकते है बाकि email वगरा कर सकते हो लेकिन mobile से आप email कर सकते हो facebook पे डाल सकते हो या whatsapp भी कर सकते हो यह data मैंने generate किया 7x के बार में दूसरा एक मेरा concept है बजार बड़ी का तो बजार बड़ी के promotions के लिए जितने भी चीज़े ज़रूर ही है तो यहाँ पे मैं उसके सभी details मैंने यहाँ पे mention किये blocks कि यह मैं मराठी में blocks लिखता हूँ तो मराठी के जितने भी blocks में रहे है तो यहाँ पे मैंने उसके broadcasting format सी है डाल के रखे जो short pages है देखो मुझे इसके साथ यह blocks का share करना है मेरे दोस्तों के साथ यह मेरे मित्रों के साथ तो यह मैंने store करके रखे detail block चाहिए तो मैं google doc पे save करता हूँ यह मुझे share करना है तो मैं यहाँ साथ share कर सकता हूँ यहाँ से google docs पे google docs मुझे share करना है यह तो option है वहाँ पे books के बारे में कौनसे-कौनसे books पे मैंने articles लिखे है तो मरठी में तो उसके मरठी में जो typing मेरा work है तो यहाँ पे मैं save करके रखता हूँ cf or index client है तो उसके बारे में जो मेरे promotions है तो यह देखे हैं उसके links यहाँ पे copy images अगर मुझे कुछ information चाहिए या market में information completed के मिलगे तो मैंने यहाँ पे save करके रखी है जो information मुझे मेरे working के लिए कुछ information मिलने के लिए बहुत आसान होते है digital we card digital we card के मेरा promotion होता है तो digital we card के बारे में जितने भी informations है या देखो website link है information है terms and conditions है interactive we card है उसके बारे में information है मैंने यहाँ पे save कि मैं example के लिए बताता हूँ get interactive digital we card what rupees find it absolutely free for GTO members या भी तो फिलाल free कि स्कीम बंद है मेरा पेड आप mystic salesman का digital brochure का website देख सकते हो या पर मैंने visiting card के बारे में information दिख्या है click to email है click to call है click to call है यह सब information features आपको digital we card में available है digital we card का sample चाहिए तो आप description में जाके sample ले सकते हो यह आपको digital brochure का sample चाहिए तो वह भी description में रख दूँगा family के बारे में फिलाल तो कुछ नहीं है लेकिन family में जो whatsapp group में information आती है जो मुझे अच्छी लगती है यहाँ पे मैं save करता हूँ google keep तो मैंने अभी बना है gto group gto group में मुझे जो promotion करने वह आपने यहाँ पे mention किये हावरे बिल्डर जो मैं society में हूँ वहाँ पे मुझे format डलना था तो यह format मैंने ready करके रख है jack card digital vision card jack moira गत था तो इसके promotions मैंने यहाँ पे mention करके रखे यह मैंने सब articles बना है build brand at rupes 125 per month यह options है अप्शन से लिखले का option है लिखले का application है वेब पे available तो उसके information से मारश्य चेंबर्स of commerce के लिए मुझे कुछ articles लिखना था तो उसके बार में मैंने यहाँ पे store करके रखा है MS party के लिए मारश्य नेवन्मेंट सेना के लिए यह कुछ article निकाल के रखे थे यह मैंने save करके लिखे mystic salesman के लिए तो दोस्तों आपको एक idea आया रहे रहेगा कि कौन से business के लिए क्या save करना information personal इसमें आप क्या कर सकते हो यह भी देखो personal information में आप अपने bank details save कर सकते हो payment gateway links share कर सकते हो मैं एक चीज़ बताता हूँ यह देखो यह मेरा client का है तो उनके जितने भी visiting card है जितने भी brochures है उनके जितने भी payment gateway तो यहां पर मैंने क्या किया वो सभी information store करके रखिये link format में तो मुझे हर बार link कहां पर यह search करने के जरूरत नहीं मैं वहां से जाता हूँ यहां पर आके store करता हूँ सिफित नहीं मेरा काम है इससे आपका दिन का 2 घंटा save हो सकता है बचाओ अपना time time बचेगा तो आप बचोगे क्योंकि मेरे एक sir ने कहा था कि time pass तो आप कर सकते हो लेकिन आगे जाके time अपको पास नहीं कर सकता दोस्तो यह चीज़ ध्यान में रखना वीडियो अच्छे लगा तो like करना, share करना, subscribe करना और share करना अपने दोस्तों के साथ अगला वीडियो मिलने तक मैं मिस्तिक मंदार love you all, God bless you